हाँ तो दोस्तों अभी आप निर्भेवादवाजी से मिल रहे हैं जो हनमान जी आप जानते ही है संकर्मोजन महावली हनमान उसे लेकर बिग नर्दा गनेश तक और फाइनली अब इनकी एंट्री महा युद्धा गरूड शो में हो चुका है अजलीड तो इनसे ही चानते हैं कुछ बताएंगे आपसे बताएंगे सर गरूल जो है बहुत ही जल्दी सब ट्यूवी पर आने वाला है आप सब लोग उसे देखियेगा उसके लिए सौरी कि काफी लेट हो रहा है थोड़ा आने के लिए लेट इसकारण हो रहा है क्योंकि बहुत सारे उसमें ग्राफिक्स है बहुत सारा एक मशीन है इसका नाव है मोशन कैप्चर उसके लिए थोड़ा डिले हो रहा है क्योंकि इंडिया के अंदर फस्स टाइम इस तरह की टेक्नलोजी सीरियल में लाई गई है तो उस टेक्नलोजी से मेरे पूरी बाडी के अंदर वायर्स लगेंगी और वायर्स जाना चाहते हैं की कास्टिंग के बारे में तो आप बताएंगे क्या कितने हुआ है नहीं हुआ है जो भी है कास्टिंग चल रहा है प्रोसीसर उसका प्रोसेस में है बहुत सारे नए लड़के नए लड़किया आपको इसमें दिखाई देंगे लेकिन अभी तक फाइनल कर दिया जाएगा हम लोगों से इसी चैनल पर जुड़े जाएगे है अगला सवार सभी जाना चाहेंगे आपसे कि आपको जो मशीन लगा जाता है पुरे बोड़ी में मोशन कैप्चर या जो भी है उसके बारे में थोड़ा सा बता दीजा आप वो फस्टाइम में बहुत स जाएगे हैं मेरी बोड़ी में बहुत सारे औरेंज कलर के एक बिस्किक जितने संसर्स जो मेरी पूरी बोड़ी यहां से उपर से लिके मिचे तक लगाए जाते है उसके उपर मेरे को जोईलरी पहना जाती है तो और उस में मोशन उस सेंसर में खास बात है कि वो बहुत हिल तो उसके थोड़ा वर्ट चल रहा है और बहुत ज्यादा पासली है क्योंकि मेरे हिजाब से कम से कंग 1 CR या 70 Lakh से 1 CR तक की वो मशीन है चो मेरे मेरे को लगाई जाती है और मेरे को बहुत ज्यादा उस पर ध्धान देना होता है कि टूपना जाए या कुछ होना जाए क्योंक इंफोर्मेशन मिलती रहेगी आप ऐसे ही हमारा चैनल देखते रहेगे हमसे जुड़े रहेगे लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए जै श्री राम जै श्री राम